सुबह 10 बजे एक खुशहाल गांव की सभी जिंदा चीजें अचानक मर जाती है। ये हो कैसे सकता है और उसके बाद होने वाली सभी अनजान और रहस्यमय घटनाओं से लोग कैसे निपटेंगे? तो हेलो दोस्तों, मैं हूं मीर। आज मैं एक्सप्लेन करूंगा 1995 में आई मूवी विलेज ऑफ डैम्ड को। वीडियो के अंत में मैं आपको इस मूवी के हीरो से जुड़े कुछ फैक्ट बताऊंगा, इसीलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो बिना ज्यादा वक्त गवाए चलते हैं सीधा वीडियो की तरफ। मिडविच के छोटे से गांव में लोग एनुअल विलेज फेस्टिवल की तैयारी कर रहे थे। पूरा गांव इस फेस्टिवल के लिए एक्साइटेड था, खासकर जिल जो प्राइमरी स्कूल की प्रिंसिपल है। जैसे ही घड़ी में सुबह के 10 बजते हैं, रहस्यमय तरीके से गांव के सभी लोग और जानवर अचानक बेहोश हो जाते हैं। जिल का हस्बैंड फ्रैंक गांव की ही तरफ आ रहा था, वो भी गाड़ी चलाते चलाते बेहोश हो जाता है, जिससे उसका एक्सीडेंट होता है और वो मारा जाता है। फिर वहाँ अथॉरिटीज आती है ये समझने के लिए आखिर इस गाँव में हुआ क्या है। तभी एलन वहां पहुंचता है जो इस गांव का लोकल डॉक्टर है। लकीली वो गांव से बाहर गया था। उसे अपनी वाइफ बारबरा की फिक्र हो रही थी जो अभी गांव में ही है। एलन की मुलाकात वहां गवर्नमेंट साइंटिस्ट सुसन से होती है जो इस इंसिडेंट को इन्वेस्टिगेट करने आई थी। लेकिन जैसे ही 4 बजते हैं, रहस्यमय तरीके से वहां के सभी लोग जाग जाते हैं। गाँव में मिलिट्री भी आती है ये जानने के लिए कि आखिर हुआ क्या। थोड़े ही समय बाद सब कुछ नॉर्मल हो गया था, लेकिन कुछ हफ्तों बाद गाँव की ज्यादातर औरतों को पता चलता है वो प्रेग्नेंट है। यहाँ तक कि एक ऐसी औरत भी जिसने काफी समय से यामा काटा नहीं किया। इससे गांव के लोग बहुत ज्यादा परेशान और डर गए थे। लेकिन गवर्नमेंट डिसाइड करती है कि वो सभी प्रेग्नेंट औरतों को सपोर्ट करेगी। सुसान बताती है जो भी औरतें बच्चों को जन्म देना चाहती है वो बच्चे के जन्म तक कवर होगी। साथ ही उन्हें तीन हजार डॉलर हर महीने और फ्री मेडिकल चेकअप मिलेगा। गाँव की होने की वजह से सभी औरतों को बच्चे की वैल्यू पता थी, इसीलिए सभी औरतें बच्चे को जन्म देने के लिए तैयार हो जाती है। आगे हम देखते हैं सभी औरतों के लिए प्री डिलीवरी क्लासेस भी रखी जाती है। जब डिलीवरी का समय आता है, मेडिकल सेंटर बहुत बिजी था। एक एक करके 5 लड़के और लड़कियां पैदा होते हैं, लेकिन एक औरत मेलिनी की बच्ची मरी हुई पैदा होती है। सुसन चुपचाप उस बच्चे की लाश को अपने लैब में लेकर चली जाती है। जैसे जैसे वो बड़े होते हैं उनकी इंटेलिजेंस बाकी नॉर्मल बच्चों से बहुत ज्यादा थी और उन सभी बच्चों के बाल ब्लॉन्ड थे। जिनका बेटा डेविड जल्द ही अपना नाम भी लिख लेता है। एक सुबह बारबरा अपनी बेटी मारा के लिए सूप बना रही थी, लेकिन बच्ची को गुस्सा आ जाता है क्योंकि सूप बहुत गर्म था। थोड़ी ही देर बाद मारा अपनी माँ को अपनी हरी आंखों से कंट्रोल करती है और बारबरा अपना हाथ बॉयल सूप में डाल देती है। हॉस्पिटल में एलन उससे इस बारे में पूछता है, लेकिन बारबरा को समझ नहीं आता वो इस बारे में उसे कैसे समझाए। इस इंसिडेंट के बाद बारबरा डिप्रेस रहने लगी और एक दिन वो पहाड़ से कूद कर सुसाइड कर लेती है। इतना ही नहीं, गांव में और भी रहस्यमय घटनाएं और मौतें होती है। माँ बाप अपने बच्चों से निस्वार्थ प्यार करते हैं, इसीलिए वो मान नहीं पा रहे थे ये बच्चे नॉर्मल नहीं है।
जैसे ही बच्चे सात साल के होते हैं, सभी सातों अपना पेयर बना लेते हैं, डेविड को छोड़कर, क्योंकि उसकी पार्टनर मरी हुई पैदा हुई थी। समय समय पर सभी अपनी साइकिक पावर दिखाते रहते हैं। एक बार जब बच्चे आई चेकअप के लिए जाते हैं, डॉक्टर गलती से एक लड़की की आंख को हर्ट कर देती है। मारा तुरंत अपनी पावर से डॉक्टर के दिमाग को कंट्रोल करती है और उसे खुद के हाथों ही अंधा बना देती है। प्रिंसिपल होने के नाते जिल को लगता है इन बच्चों को स्पेशल क्लासेस की जरूरत है। वो एलन को अप्रोच करती है ताकि वो उन्हें जनरल बिहेवियर और सिंपैथी के बारे में सिखाए, लेकिन एलन जिल को तुरंत ही मना कर देता है। लेकिन दूसरे बच्चों से अलग गर्ल पार्टनर ना होने की वजह से डेविड अपनी माँ जिल के साथ एक बॉन्ड बना पाता है। कुछ दिन बाद डेविड डिसाइड करता है वो उस मरी हुई बच्ची के कब्र पर जाएगा। वहाँ उसे मेलिनी मिलती है जो अभी तक अपनी बच्ची की मौत के दुख से उबर नहीं पाई। उसके जाते समय डेविड देखता है मेलिनी ने सुसाइड करने का मन बना लिया है। बारबरा की कब्र पर एलन आता है जहाँ उसे डेविड दिखाई देता है। वो डेविड को बताता है उस बच्ची को यहाँ दफनाया नहीं गया। डेविड एलन से बारबरा के डेथ के लिए सिंपैथी दिखाता है जो बाकी बच्चे नहीं करते। इस पॉजिटिव एनकाउंटर के बाद एलन उन बच्चों को पढ़ाने तैयार हो जाता है। जब एलन बच्चों को पढ़ा रहा था, जिल उसे ऑफिस में मिलने बुलाती है। बच्चे एक साथ बुक खोलकर खुद ही पढ़ने लगते हैं। तभी वहाँ नशे में क्लीनर आता है। वो गांव में होने वाली घटनाओं के लिए उन्हें दोषी ठहरा रहा था। तभी वो एक बच्चे को अपनी झाड़ू से हिट कर देता है, जिससे बच्चों को लगता है वो खतरे में है। उनकी आंखें ग्रीन हो जाती है। डेविड को छोड़कर सभी उस आदमी को कंट्रोल करके सीढ़ी पर चढ़ाते हैं। उनकी आंखें लाल हो जाती है और वो आदमी बिल्डिंग की छत से कूद जाता है। एलन और जिल उसे बचाने दौड़ते हैं, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। बच्चे क्लासेस छोड़कर चले जाते हैं, जिससे जिल और एलन को यकीन हो जाता है ये बच्चे इंसान नहीं हो सकते। अगले दिन एलन सुसान से मिलता है। उसका मानना था गांव में होने वाली सभी रहस्यमय घटनाओं और मौतों के पीछे वो बच्चे ही है। यहाँ सुसान उसे बताती है बच्चों के पैदा होने के बाद से गांव में तीस लोगों ने सुसाइड किया है। सुसान एलन को इससे भी खतरनाक बात बताती है। दरअसल ये सिर्फ मिडविच में नहीं हो रहा, बल्कि यूरोप और एशिया के कई आइसोलेटेड गांव में भी सेम फिनोमिनन हुआ है। लोग अचानक बेहोश हो जाते हैं, औरतें अचानक प्रेग्नेंट हो जाती है, साइकिक बच्चे पैदा होते हैं। इसमें कई सालों से सीआईए भी लगा हुआ है। उसे लगता है बच्चों के अंदर जेनेटिक होस्ट एलियन है जो दुनिया पर कब्जा करने की कोशिश कर रहे हैं। कुछ देर बाद सुसन एलन को अपनी सीक्रेट लैब में लेकर आती है। यहाँ कुछ देखकर एलन शॉक रह जाता है, क्योंकि वहाँ उस बच्ची की लाश थी जो मरी हुई पैदा हुई थी, लेकिन वो दिखने में बिल्कुल एलियन थी। वो एलन को बच्चों की साइकिक एबिलिटी के बारे में याद दिलाकर कहती है, बच्चों को कभी अपना दिमाग पढ़ने मत देना। एलन उस पर भड़क जाता है क्योंकि उसने इतने समय से सच्चाई छुपाए रखी, लेकिन वो कहती है उसे अपने थॉट्स को उन बच्चों से प्रोटेक्ट करना था जब तक उसकी थ्योरी प्रूव नहीं हो जाती। सुसान एलन से अपना प्रोजेक्ट कंटिन्यू करने के लिए मदद मांगती है ताकि वो बच्चों से होने वाले खतरे को कम कर सके, लेकिन एलन बिना कुछ कहे वहां से चला जाता है।
घर में मारा एलन को वार्न करती है वो उसे उसके ग्रुप से अलग करने की कोशिश ना करे क्योंकि इससे चीजें और खराब हो जाएगी। अब उन्हें कोई रोक नहीं सकता और ना ही चोट पहुंचा सकता है। साथ ही मारा उसे बताती है सभी बच्चे लोकल बांध में जा रहे हैं और अब वो सभी वही रहेंगे। जैसे उसे सुसान ने बताया था वो अपना दिमाग मारा को पढ़ने नहीं देता और उदास होकर अपने कमरे में चला जाता है। फिर रात में एक एक करके सभी बच्चे बांध में आते हैं। डेविड का बांध में जाने का मन नहीं था। जिल उसे कहती है वो उनके साथ ना जाए क्योंकि वो उन सभी से अलग है, लेकिन डेविड के पास कोई और चॉइस नहीं थी, इसीलिए वो चला जाता है। अगले दिन एक आदमी बांध के पास अपनी बेटी को ढूंढते हुए आता है। उसकी बेटी उन बच्चों में से ही एक है। वो अपनी बेटी को अपने साथ ले जाने की कोशिश करता है, लेकिन दूसरे बच्चे उसे कंट्रोल कर लेते हैं और वो अपनी कार एक फ्यूल टैंक से टकरा देता है, जिसके धमाके में वो मारा जाता है। फिर सुसान एलन को आकर बताती है गवर्नमेंट ने किसी भी कीमत पर उन बच्चों को खत्म करने का प्लान बनाया है और मिलिट्री जल्द ही यहाँ आ जाएगी और सभी गांव वाले जितने जल्दी हो सके गांव खाली कर रहे हैं। एलन बांध में जाकर बच्चों से बात करता है। वो बच्चों को ये सब खत्म करने के लिए कन्विंस करने की कोशिश करता है, लेकिन उनसे बात करके उसे समझ में आता है उन बच्चों को जिंदा रखने का कोई फायदा नहीं है, वो लोगों को ऐसे ही मारते रहेंगे। वो समुद्र के बारे में सोचकर अपने दिमाग को कवर करता है क्योंकि उसे लग रहा था मारा उसका दिमाग पढ़ने की कोशिश करेगी और उन्हें गवर्नमेंट के प्लान के बारे में पता चल जाएगा। अगले दिन मारा डेविड से सिंपैथी और उसके लविंग नेचर के बारे में बात करती है क्योंकि उनकी कॉलोनी में ये सब भावनाएं अलाउ नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ चर्च के पास्टर ने मारा के सिर पर निशाना लगाया था ताकि वो उसे मार सके, लेकिन उसे बाकी चार बच्चों ने देख लिया था। फिर वो पास्टर खुद ही अपना भेजा उड़ा लेता है। पास्टर की मौत से गांव वाले भड़क जाते हैं और रात में उन बच्चों को मारने निकलते हैं। तभी उन्हें कुछ बच्चे रास्ते पर दिखाई देते हैं। उनमें से एक औरत उन्हें भला बुरा बोलने लगती है। वो उसे कंट्रोल करते हैं और वो खुद को ही जिंदा जला लेती है। दूसरी तरफ सुसान आर्मी के आने से पहले गांव छोड़ने की तैयारी कर रही थी, लेकिन उसके सामने एक लड़के के साथ डेविड और मारा खड़े थे। वो उन्हें अपना दिमाग पढ़ने से कवर करती है ताकि उन्हें गवर्नमेंट का प्लान पता न चल जाए। फिर तीनों सुसान की लैब में जाते हैं जहां डेविड अपनी पार्टनर की डेड बॉडी देखता है, जिसे देखकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। लेकिन मारा सुसान को फाइनली कंट्रोल कर लेती है। फिर सुसान मेडिकल नाइफ से खुद को मार लेती है। दूसरी तरफ एलन अपनी कार में डायनामाइट रखता है ताकि वो उन शैतानी बच्चों से पीछा छुड़ा सके। अब प्लान के मुताबिक पुलिस और मिलिट्री भी गांव में आ चुकी थी। फिर एलन स्कूल में जाकर जिल से मिलता है और उसे बताता है वो बच्चों को रोकने के लिए क्या करने वाला है। एलन ये अकेले ही करने वाला था, इसीलिए वो जिल को एक कमरे में लॉक कर देता है। जिल उससे मिन्नतें करती है कि वो डेविड को कुछ ना करे क्योंकि वो बाकियों से अलग है।
कुछ देर बाद बांध के पास एक पुलिस की कार आती है। मारा और बाकी बच्चे उस ऑफिसर को कंट्रोल कर लेते हैं और वो आ रही पुलिस की बाकी कार्स को शूट करने लगता है। कुछ देर बाद सारे पुलिस ऑफिसर और मिलिट्री सोल्जर एक दूसरे को ही मारने लगते हैं, जिससे पूरे गांव में केओस फैल जाता है। वहीं अंदर डेविड अपने फ्रेंड्स के किए नरसंहार से डर गया था। दूसरी तरफ जिल भी दरवाजे को तोड़कर बाहर निकलती है और डेविड को बचाने भागती है। रोज रात की तरह अपनी क्लासेस लेने के लिए एलन बच्चों के पास आता है। अपने प्लान के मुताबिक शैतानी बच्चों से छुटकारा पाने के लिए वो ब्रीफकेस में डायनामाइट लेकर आया था, जिसे वो क्लासरूम में सेटअप कर देता है। जिल उससे डेविड को छोड़ने के लिए मिन्नतें कर रही थी, इसीलिए वो डेविड को अपनी कार से बुक लाने बाहर भेज देता है। लेकिन मारा उसके अजीब बर्ताव को नोटिस कर लेती है। फिर सारे बच्चे एक साथ एलन का दिमाग पढ़ने की कोशिश करते हैं। तभी वह जिल आती है। मारा उसे कंट्रोल करने की कोशिश करती है, लेकिन ये देखकर डेविड को गुस्सा आ जाता है और वो मारा को धक्का देकर गिरा देता है और अपनी माँ के साथ बाहर चला जाता है। इधर अपने दिमाग में दीवार के बारे में इमेजिन करके एलन ने बैरियर बना लिया था ताकि बच्चों को बम का पता न चल जाए। एलन जिल को जल्दी से डेविड को बाहर ले जाने के लिए चिल्लाता है। आखिर में बच्चे एलन का दिमाग पढ़ लेते हैं, लेकिन बहुत देर हो चुकी थी। बम ब्लास्ट होता है जिसमें बच्चों के साथ एलन भी मारा जाता है। बाहर डेविड और जिल बच जाते हैं। जिल डेविड से कहती है वो कहीं ऐसी जगह जाएंगे जहां उन्हें कोई पहचानता ना हो। फिर डेविड के बाहर देखते हुए ये मूवी भी यही एंड होती है। तो दोस्तों, अगर आप मेरी तरह नाइंटीज़ किड है तो सुपरमैन का नाम लेते ही आपके दिमाग में सबसे पहला चेहरा यही आता होगा। ये क्रिस्टोफर रीव है जो सुपरमैन के रोल में ज्यादा फेमस हुए थे। लेकिन इनकी जिंदगी जितनी ग्लैमरस थी, उनकी जिंदगी के आखिरी दस साल उतने ही तकलीफ देह थे। दरअसल ये मूवी क्रिस्टोफर रीव्स की आखिरी मूवी थी। इस मूवी के बाद वर्जीनिया में हॉर्स राइडिंग के दौरान उनका घोड़ा बेकाबू हो गया, जिससे क्रिस्टोफर सर का पैर घोड़े के पैडल में फंस गया और वो घोड़ा उन्हें दूर तक खींचता हुआ ले गया, जिससे उनकी स्पाइनल कॉर्ड ही टूट गई, जिससे क्रिस्टोफर रीव्स गले के नीचे हमेशा के लिए पैरालाइज हो गए। उन्होंने इसी हालत में 10 साल तक संघर्ष किया। फिर 10 अक्टूबर 2004 को सुपरमैन की पेनफुल जिंदगी का अंत हुआ। तो दोस्तों, ये फैक्ट और ये मूवी आपको कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और ऐसी ही अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन देखने के लिए मेरे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली बार किसी और अमेजिंग मूवी के एक्सप्लेनेशन के साथ। Peace out.